हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सीमन या फिर Sperm Analysis के बारे में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है because इसके बारे में बहुत ज़्यादा लोग बात नहीं करते हैं और उसके बाद फिर लोग इसमें पूछने से भी शर्माते हैं। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये पता चलेगा कि भाई Semen Analysis कैसे करवाते हैं और क्यों करवाते हैं, इन सब का डिटेल्स आपको पता लगेगा। तो बेसिकली यहाँ पर हमने एक सीमन का रिपोर्ट लिया हुआ है, Semen Analysis का, जो एक मेल 33 ईयर के पर्सन का है, और इसको एज अ रेफरेंस लेकर के हम लोग पॉइंट वाइज डिस्कस करेंगे कि Semen Analysis में कौन सा रिजल्ट आने पर उसका क्या सिग्निफिकेंस होता है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग जान लेते हैं कि भाई Semen Analysis हम लोग क्यों करवाते हैं। तो बेसिकली कोई कपल है और वो ट्राई करते हैं और कंसीव नहीं होता है, इसका मतलब वहां पर इनफर्टिलिटी होगी। वो इनफर्टिलिटी या तो मेल में हो सकती है या तो फीमेल में हो सकती है या तो दोनों में भी हो सकती है। तो मेल में इनफर्टिलिटी होने के चांसेस रहते हैं 40 टू 50% और फीमेल में होते हैं 50 टू 60%। तो मेल में इनफर्टिलिटी है कि नहीं है उसको चेक करने के लिए Semen Analysis करवाना पड़ता है। इसके अलावा कोई पर्सन जिसको चेक कराना है कि भाई उसके Sperm का हेल्थ कैसा है, प्रॉपर उसके Sperm या फिर सीमन अच्छे से बन रहा है नहीं बन रहा है, तो वो चेक करने के लिए भी करा सकते हैं। प्लस कोई ऐसा पर्सन मतलब मेल जिन्होंने अपना वैसेक्टॉमी कराया हो, मतलब जो होता है मेल का स्टरलाइजेशन प्रोसेस होता है, परमानेंट स्टरलाइजेशन प्रोसेस सर्जरी के द्वारा, तो वो सर्जरी कराने के बाद भी चेक करवा करके देखना पड़ता है कि भाई जो Sperm है वो बन रहा है कि नहीं बन रहा है। तो ये सारे कंडीशन में सीमन या फिर Sperm Analysis काम आता है। तो इसको एक्सप्लेन करने के लिए एक मूवी का मैं क्लिप लूंगा, that is good news movie, जो अक्षय कुमार का था। बहुत अच्छे से उसमें एक्सप्लेन किया हुआ है, बताया हुआ है, बट फिर भी कुछ चीजें उसमें स्किप की हुई हैं, तो वो सारा चीज मैं कवर करूंगा जिससे आपको ये टॉपिक आसानी से समझ में आ जाएगा। इस वीडियो को जज करना है तो ये वीडियो को आखिरी तक देखना, उसके बाद फिर इस वीडियो को लाइक या फिर डिसलाइक करना। So let's see that clip.
ओ, आपको Semen Sample देना था। अरे सर शर्माइए नहीं, ये सब भी वही देने आए हैं। एक सेकेंड, ये लीजिए डिब्बी, आप प्लीज वेटिंग एरिया में वेट कीजिए।
तो जैसा कि आप लोगों ने यहाँ पर देखा कि कोई भी पर्सन सीमन का सैंपल देने जाता है तो वो क्या करता है, वो थोड़ा सा शर्माता है। तो वहाँ इसमें शर्माने वाली कोई बात नहीं होनी चाहिए। जैसे आप ब्लड का सैंपल देने में नहीं शर्माते तो सीमन का सैंपल देने में क्यों शर्माना है। ये भी एक टाइप का आपका हेल्थ चेकअप है। यहाँ पर इस मूवी में एक और चीज़ नहीं बताया है जो मैं आप लोगों को बता देता हूँ, जो बहुत ज़रूरी है। उसी से आपका जो एग्जैक्ट अच्छा सीमन काउंट आएगा या फिर Sperm काउंट आएगा, वो चीज़ ये है कि जब भी आप सीमन का सैंपल देने जाएं तो उससे पहले टू टू फाइव डेज तक आपको कोई भी सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं करना है। इवन आपको किसी भी तरीके का मास्टरबेशन भी नहीं करना है, जिससे आपका जो सीमन है आपके बॉडी से बाहर निकले, ताकि आपका जो सीमन का वॉल्यूम है वो प्रॉपर हो और वो नंबर जो काउंटिंग है वो आपका एग्जैक्ट है। अब आगे हम लोग इस क्लिप को देखते हैं।
मैडम कोई प्लास्टिक की थैली है उसमें डाल दीजिए।
Sir plastic is banned.
तो ये क्या लोहे का बना?
Mister Pednekar please
तो जब आप Semen Sample देने जाएंगे तो वहां पर एक इस तरीके से आपको प्लास्टिक का कप मिलता है जो स्टरलाइज्ड होता है, उसी में आपको अपना सीमन जो है कलेक्ट करना होता है।
please come.
मेरी बात ध्यान से सुनिए।
यहाँ पर मैं आप लोगों को एक और चीज क्लियर कर दूं कि जब कपल अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स करते हैं 12 मंथ तक, उसके बाद भी उनको कंसीव नहीं होता है, तो उस कंडीशन को हम लोग इनफर्टिलिटी कह सकते हैं। तो वहां पर फिर मेल और फीमेल दोनों को चेक करवाने का जरूरत होता है कि भाई इनफर्टिलिटी किसकी तरफ से, मेल की तरफ से, फीमेल की तरफ से या दोनों की तरफ से, ठीक है। उसके बाद फिर फर्दर हम लोग देखते हैं।
को ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हम ऑलरेडी इस दुनिया में कितने हेल्दी बच्चों को ला चुके हैं।
हमारे पास आपको एक चीज गारंटीड मिलेगी,
Good news.
Please help.
Mister Batra please come. Your super deluxe room is now ready.
क्या बात है, सुपर डीलक्स।
तो ये तो हो गया मूवी का बात, बट आप जब नॉर्मल पैथोलॉजी लैब में जाएंगे या फिर किसी नॉर्मल से हॉस्पिटल में जाएंगे तो आपको नॉर्मल सा रूम में भेजा जाएगा। इवन कई बार आपको वॉशरूम में भी जाना पड़ सकता है, वहां पर से फिर आपको सीमन जो है कलेक्ट करके लेकर के आना होगा।
हाँ वरुण, सैंपल दे दिया।
दीपू बड़ी मुश्किल है यार, ऐसा लग रहा है कोई सर पर बंदूक रख के बोला है सैंपल दो। It is biologically impossible.
तो यहाँ पर जो सैंपल देने का प्रोसेस है आपके लिए डिफिकल्ट हो सकता है, तो आपको वहाँ पर किसी भी तरीके से मैनेज करना होगा और आपको सैंपल देना होगा ताकि आपका जो परफेक्ट सैंपल है Semen Analysis के लिए वो जाए। यहाँ पर जो टेस्टिंग है जितना इंपॉर्टेंट है उससे कहीं ज़्यादा आपको परफेक्ट सैंपल देना इंपॉर्टेंट है। और अल्टीमेटली आपको इस तरीके से सीमन का सैंपल देना पड़ता है और उसके बाद फिर आप काफ़ी रिलैक्स फील करते हो। आपका जो सीमन का एनालिसिस है विद इन वन आवर आपका हो जाता है और उसके बाद फिर आपका रिपोर्ट भी सेम डे दे दिया जाता है। अब हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जो Semen Analysis होता है उस रिपोर्ट में क्या-क्या चीज़ एग्जामिन किया जाता है और उसको कैसे इंटरप्रेट करते हैं। तो इसमें सबसे पहले होता है फिजिकल एग्जामिनेशन। फिजिकल एग्जामिनेशन में होता है पहले टाइम ऑफ सैंपल। तो जैसे कि ये 11:30 AM को सैंपल दिया गया था, टाइम ऑफ एग्जामिनेशन हुआ है 12:20 को, ठीक है। उसके ड्यूरेशन ऑफ एब्सेंटीनेस मीन्स यहाँ पर जो है, अ, सीमन का इजैकुलेशन लास्ट 3 डेज से नहीं हुआ था, जो भी पर्सन है उसने 3 डेज का गैप रखा हुआ था, तो 2 टू 5 डेज का गैप रखना है तो 3 डेज इज आइडियल, कम भी नहीं है ज़्यादा भी नहीं है।
और यहाँ पर लिखा हुआ है कि टू टू सेवन डेज का आप गैप रख सकते हैं, कहीं पर टू टू सेवन डेज रहता है, कहीं पर टू टू फाइव डेज रहता है, क्योंकि ज़्यादा लंबा गैप करने पर भी आपका जो सिमन का काउंटिंग है वो सही नहीं आता है, उसमें उनकी मोटिलिटी डाउन हो जाती है। नेक्स्ट होता है लिक्विफिकेशन एट 37 डिग्री सेल्सियस, तो ये 50 मिनट में लिक्विफाई हो गया था सिमन जो सैंपल था वो, और ये 30 टू 60 मिनट में लिक्विफाई होना चाहिए। तो यहाँ पर 50 मिनट में लिक्विफाई हुआ था और एग्जैक्टली उसी, उसी टाइम पे यहाँ पर ये एनालाइज किया गया था। नेक्स्ट होता है वॉल्यूम, तो ये वॉल्यूम हुआ था 2.5 ml का सैंपल वॉल्यूम था और ये वॉल्यूम आपका 1.5 ml या फिर उससे ज़्यादा होना चाहिए, उससे कम नहीं होना चाहिए। अपीयरेंस विसिड ओपेक था, विसिड ओपेक मीन्स एक टाइप का सेमी सॉलिड जैसा होता है जो क्लियरली आर पार नहीं दिखाई देता है। फिर कलर इसका वाइटिश था, उसके बाद विस्कोसिटी थिक था, फिर पीएच जो होता है 7.8 था, जो पीएच का आइडियल रेंज है 7.2 से लेकर के 7.8 होना चाहिए। इससे ज़्यादा पीएच होगा तो बेसिक हो जाएगा, इससे कम पीएच होगा तो एसिडिक हो जाएगा। दोनों ही कंडीशन में जो स्पर्म का काउंटिंग है वो डिक्रीज हो जाता है, स्पर्म का डेथ वगैरह हो जाता है। अब नेक्स्ट जो था माइक्रोस्कोपिकल एग्जामिनेशन, मतलब ये माइक्रोस्कोप में देखा जाता है। तो इसमें पहला था टोटल स्पर्म कंसंट्रेशन, तो ये था 105 मिलियन पर एमएल, एक एमएल में 105 मिलियन स्पर्म प्रेजेंट थे। और यहाँ पर इसका जो रेफरेंस वैल्यू होता है मोर देन 15 मिलियन पर एमएल होना चाहिए। तो यहाँ पर स्पर्म काउंट, टोटल स्पर्म का जो कंसंट्रेशन था काफी अच्छा था। नेक्स्ट होता है परसेंटेज मोटिलिटी, तो परसेंटेज मोटिलिटी जो फाइंड आउट हुआ दैट इज 75%, और यहाँ पर मोर देन 40% होना चाहिए तो वो सही स्पर्म है, देयर इज नो इशू, मतलब वो नॉर्मल स्पर्म है, वहां पर इनफर्टिलिटी के जो चांसेस है वो नहीं है, जो ग्रेड ए और ग्रेड बी के स्पर्म को मिला करके होता है। तो ग्रेड ए का स्पर्म क्या होता है, जो प्रोग्रेसिव मोटाइल होता है, मतलब वो टेल के थ्रू ऐसे प्रोग्रेसिव होता है, आगे बढ़ते रहता है, तो वो 60% था, 75 में से 60%, जो कि एक बहुत अच्छा रिपोर्ट है। और ये मोर देन 32% होना चाहिए, ठीक है, मोर देन 32% होना चाहिए, इससे कम नहीं होना चाहिए, तो ये अगेन करेक्ट है। Grade B non progressive motile, मतलब ये मोटाइल तो है बट आगे प्रोग्रेस नहीं कर रहे हैं, ठीक है, उसमें आगे का मूवमेंट नहीं हो रहा है, तो ये थे 15%। फिर ग्रेड सी मतलब इमोटाइल, मतलब जो मूवमेंट नहीं कर रहे हैं, तो वो थे 25%। उसके बाद फिर वाइटलिटी, वाइटलिटी यहाँ पर फाइंड आउट हुआ 78%, और ये होना चाहिए मोर देन 58%, ठीक है। तो वाइटलिटी मीन्स क्या होता है, एक तरीके से हम लोग कह सकते हैं कि जो लाइव स्पर्म है, जो जिंदा स्पर्म है, उसका काउंटिंग है, उसका परसेंटेज है, मतलब वो स्पर्म्स जिनका जो मेम्ब्रेन है वो इंटैक्ट रहता है, वो ब्रेक डाउन नहीं हुआ रहता है। तो मोर देन 58% होना चाहिए, यहाँ पर ये 78% है। एग्लूटिनेशन मतलब जो स्पर्म है आपस में ऐसे गुच्छे एग्लूटिनेशन नहीं होना चाहिए, उसमें क्रम्स नहीं बनना चाहिए, तो ये निगेटिव होना चाहिए और इस सैंपल में निगेटिव था। पस सेल्स, तो ये 3 टू 4 पर हाई पावर फील्ड था, जिसको हम लोग बोलते हैं पर एच पी एफ, तो ये नील होना चाहिए, बट 3 टू 4 होना नॉर्मल है, मतलब 4 से ये कम होना चाहिए, उससे यदि ज़्यादा होता है तो चांसेस रहते हैं कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो, यूजुअली नेसेरिया गोनोरिया का चांसेस रहता है, प्लस किसी भी तरीके का इन्फ्लेमेशन वगैरह होगा तो वहाँ पर जो स्पर्म है या फिर सीमन है उसमें पस सेल्स दिखने लगते हैं। तो 3 टू 4 या फिर 2 टू 3 होगा तो मतलब 4 से नीचे होगा तो दैट इज नॉर्मल, वहाँ पर वरी होने का चांसेस नहीं, उससे ज़्यादा होगा तो एक बार डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। और यदि सीमन में पस सेल पाए जाते हैं तो उस कंडीशन को बोलते हैं पायोस्पर्मिया। नेक्स्ट होता है रेड ब्लड सेल्स, तो ये नील था और नील ही होना चाहिए, ठीक है, बिकॉज उसमें रेड ब्लड सेल हुआ मतलब इंटरनल कोई इंजुरी होगी तब उसमें आरबीसी आएगा। नेक्स्ट होता है एपिथेलियल सेल, मतलब जो स्किन का आउटर लेयर वगैरह का होता है सेल, वो तो वो नील होना चाहिए। 2 टू 3 पर एच पी ए पी ए भी प्रेजेंट था, तो ये भी कोई बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है, ये थोड़ा ज़्यादा अमाउंट होने पर प्रॉब्लमेटिक है, एज सच 1 2 3 रहने से एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो अल्टीमेटली कहा जा सकता है कि काफ़ी अच्छा रिपोर्ट है। नेक्स्ट, इसका मॉर्फोलॉजी भी देखा जाता है स्पर्म का, तो मॉर्फोलॉजी में क्या क्या देखा जाता है, नॉर्मल मॉर्फोलॉजी, तो ये मोर देन 4% होना चाहिए, लेकिन इसमें एक्चुअली में 75% का नॉर्मल मॉर्फोलॉजी था, ठीक है। यहां पर ये देख सकते हैं नॉर्मल स्पर्म है, तो ऐसा नॉर्मल मॉर्फोलॉजी 75% स्पर्म थे। एबनॉर्मल मॉर्फोलॉजी वाले 25% स्पर्म थे, उसमें एबनॉर्मल मॉर्फोलॉजी 20, 25% में से 10% जो स्पर्म है उनके हेड में डिफेक्ट था। ये वाला जो पोर्शन सामने वाला होता है ये हेड होता है, तो इसमें डिफेक्ट होता है। Neck and mid piece defect वो 10% था, मतलब ये होता है ये नेक एंड मिड पीस होता है ये वाला पोर्शन, तो ये 10% डिफेक्ट था। और उसके फिर टेल डिफेक्ट, तो 5% का ये जो टेल है पूंछ, इसमें डिफेक्ट था। तो इस तरीके से होता है। और बेसिकली यहाँ पर ये जो नॉर्मल मॉर्फोलॉजी वाले मोर देन 4% भी स्पर्म होते हैं तो वो पर्टिकुलर जो पर्सन है या फिर मेल है वो इनफर्टाइल नहीं होते, उसमें फर्टिलिटी के चांसेस रहते हैं और फर्टिलिटी हो जाती है। तो ये हो गया सिमन का एनालिसिस का रिपोर्ट, और आई होप आपको ये वीडियो देखने के बाद इससे रिलेटेड कंप्लीट जानकारी मिल गया होगा। Thank you so much.